मैं तेरी आखों का साहिद मैं तेरे दिल के ही काबिन तुम जाबर मैं तेरी मंज़र इश्क का दरिया है बहता धूब जात उसे असलाम अलाइकम नाजरीन वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल अरीबा मीर आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिसान की फेमस एक्टर्स और प्यूटिशन अतिका उड़्ो के बारे में और आपको बताएंगे कि 55 साल की हमर में अतिका उड़्ो ने 30 शादी कब और किसके साथ की साथ ही आपको इनकी तीसी शादी की खुबसूरा सी तसावीर और वीडियो पी दिखाएंगे और आपको इनकी पहली दो शादियों की डीटेल्स भी बताएंगे तो मकامल तस्सिला जानने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शैनल को सबस्क्राइब कर दें तो यहां पर आपको बताते चलें कि यादा करा अतीका ओड़ो पिछले काफी साल से हमारी शोबिज इंडस्टरी में मुझूद होने के साथ साथ अपना मेक अप का ब्रैंड भी रन करती है और 16 साल के उमर में इनकी पहली बेटी की पैदाईश हुई 19 साल के उमर में इनकी दूसरे बेटे की पैदाईश हुई और इनकी पहली शादी सिर्फ 6 साल तक चल सकी इसके बाद अतीका ओडो ने 26 साल के उमर में जवेद अखंड के साथ दूसरी शादी की और दूसरे शोहर में से इनकी सिर्फ एक बेटी है लेकिन अनफॉर्चनेटली ये शादी भी जादा अरसा तक ना चल सकी और इन्हों ने जवेद अगंड से तलाक ले ली इसकी बाद अदा करा अतिका ओडो ने अपनी तीसरी शादी पाकिसान तहरीके इनसाफ के रहनमा समर अली खान के साथ की और आजकल अतिका ओडो अपने तीसरी शोहर समर अली खान के साथ रहती है इसेंटली इन्हों ने एक इंट्रिवियो में एक फणी इंसिडंट अपने पैंस के साथ शेयर किया और इन्हों ने बताया कि जब वो तीसरी शादे के लिए दुलहन के रूप में मुझूद थी तब इनका चार साल का नवासा इनकी गोद में मुझूद था और ये इनके लिए काफी ज़्यादा हैरान कुन मुमेंट था इसके इलावा इन्हों ने बत आया कि इनकी शादे के तमाम फंकुशन्स को इनकी नवासوں और पोतों के साथ साथ इनके बतीजे बतीजियों ने भी काफी ज़्यादा आन्जोय किया और अदकरह अधिका ओड़ो की तिसरी शादे की खबराते ही शो बिस इंडूस्टी के काफी ज़्यादा आदकार को तो कर भी शादी करते हैं तो इसमें कोई हर्च नहीं है क्योंकि ये सुनते रसूल है तो आप अतीका ओड़ो की तीसी शादी के बारे में क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट्स के जरीए से हमिलास में बतायागा अब सब के कॉमेंट्स का इंतजार रहेगा तो मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए फी अमानिल्ला